स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ExAm Warriors पे। आज का हमारा वीडियो है पटवार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद क्या रहेगी फाइनल कट ऑफ इस पर। तो वे सभी विद्यार्थी जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उनके मन में अभी भी उत्सुकता है कि क्या रहेगी फाइनल कट ऑफ। तो आज का वीडियो हमारे होने वाला है फाइनल कट ऑफ पर, और यहाँ पर जो ये कट ऑफ बताई गई है ये पुराने जितने भी एग्जाम हुए हैं उसके आधार पर बताई है कि जहाँ पर भी दुगने या डेढ़ गुना विद्यार्थी पास हुए थे और जहाँ पर पोस्ट की संख्या भी लगभग सेम ही थी, तो वहाँ पर क्या रही थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद कट ऑफ, यानी कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कट ऑफ थी और जो फाइनल कट ऑफ थी उसमें कितना क्या अंतर था। तो आपको ये वीडियो ध्यान से देखना है और लगभग जो ये कट ऑफ है सेम ही रहने वाली है आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद। तो ये वीडियो आपको ध्यान से देखना है। साथ ही इसमें कई ऐसी कैटेगरी है जहाँ पर नंबर बाद में बढ़े भी नहीं, यानी कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो कट ऑफ थी वही कट ऑफ फाइनल में भी रही है। तो यहाँ पर जो है अधिकतर हमने उन जो है कैटेगरी के नंबर देखे हैं जहाँ पर जो है कट ऑफ बढ़ने की पूरी संभावनाएं हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली बात आती है जनरल। जनरल कैटेगरी में जो मेल कैंडिडेट हैं इनकी कट ऑफ गई है 220 डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, और आप यहाँ पर इसमें 4 से 7 नंबर प्लस कर सकते हैं। आपको ये मिनिमम वाला तो ज़रूर लेके चलना है 4 नंबर, यानी कि 4 नंबर तो पक्के बढ़ेंगे जनरल मेल कैटेगरी में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद। तो मैं एक बार फिर से लिख देता हूँ, जो जनरल मेल कैटेगरी है यहाँ पर आपके नंबर 4 से 7 नंबर बढ़ेंगे। वही अगर बात करें तो जनरल फीमेल, जनरल फीमेल में आपके नंबर 7 से लेकर 9 नंबर तक बढ़ने की पूरी संभावना है, यानी कि 7 से 9 नंबर अधिक हो जाएंगे, यानी कि बढ़ जाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो फाइनल कट ऑफ जाएगी उसमें। बात करें वीडो और डीवी की, तो यहाँ पर कट ऑफ सेम रहने के भी चांस है, यानी कि अधिकतर वो कैटेगरी जिसमें नंबर बढ़ेंगे हम उसकी बात करने वाले हैं, और ये नॉन टीएसपी की है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये कट ऑफ नॉन टीएसपी की गई है। अब बात करें ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस में हम मेल कैंडिडेट की कट ऑफ बताएंगे कितनी बढ़ जाएगी, तो ये लगभग बढ़ने के चांस है 11 से 12 नंबर, यानी कि 11 से 12 नंबर बढ़ जाएंगे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में। ठीक है दोस्तों, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद अब हम बात कर लेते हैं ओबीसी की। ठीक है दोस्तों, पहले बात करें एससी की, तो एससी में जो एससी कैटेगरी है यहाँ पर मेल कैंडिडेट में 9 से 10 नंबर बढ़ने के पूरे चांस है, यानी कि जो एक सौ इक्यानवे गई है कट ऑफ, तो जिनके भी 201 नंबर तक है उनका आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा, यानी कि एक सौ इक्यानवे में अगर हम 9 से 10 नंबर प्लस कर दें तो यही रहेगी फाइनल कट ऑफ। अगर हम बात करें एससी फीमेल की, तो एससी फीमेल की जो है कट ऑफ ये रह सकती है 14 से 15 नंबर बढ़ सकती है। आपको एक बात ध्यान रखनी है कि वो कैटेगरी जिसमें पोस्ट की संख्या ज़्यादा है वहाँ पर कट ऑफ कम बढ़ेगी, यानी कि मैंने अभी बताया कि जनरल मेल, तो यहाँ पर जो है जनरल कैटेगरी में पोस्ट ज़्यादा है तो वहाँ पर 5 से 6 यानी कि 4 से 7 नंबर बढ़ने के चांस है। S C, S T, O B C ये जो कैटेगरी होती है, E W S, M B C, यहाँ पर पोस्ट की संख्या कम होती है तो यहाँ पर कट ऑफ ज़्यादा बढ़ती है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद। तो आप याद रखिए एस सी, जो भी एस सी मेल कैंडिडेट हैं वहाँ पर 9 से 10 नंबर बढ़ सकते हैं।
एससी फीमेल कैंडिडेट जहाँ पर है वो उनके चौदह से पंद्रह नंबर बढ़ सकते हैं और वीडो डीवी के जो है सेम रह सकते हैं। अगर हम बात करें एसटी की, तो एसटी में जो मेल कैंडिडेट है यहाँ पर नंबर ज़्यादा बढ़ेंगे, यहाँ पर लगभग लगभग पंद्रह से सोलह नंबर बढ़ने के चांस है, यानी कि जो एसटी मेल कैंडिडेट है उनके नंबर पंद्रह से सोलह बढ़ सकते हैं और एसटी जो फीमेल है ये जो है यहाँ पर भी नंबर बढ़ सकते हैं और सेम भी रह सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो है मेन कैटेगरी को ही लिया गया है जिनके नंबर बढ़ने के पूरे चांस हैं। अब हम बात करें ओबीसी की, तो ओबीसी के जो नंबर हैं वो जनरल से ज़्यादा ही बढ़ेंगे, यानी कि जो जनरल में चार से सात नंबर थे, तो ओबीसी अगर हम बात करें तो ओबीसी जो मेल कैंडिडेट हैं इनके नंबर छः से आठ नंबर बढ़ने के पूरे चांस है, यानी कि छः से आठ नंबर बढ़ सकते हैं, कम से कम छः नंबर तो ज़रूर बढ़ेंगे, यानी जिनके भी दो सौ पच्चीस नंबर तक है उनका आसानी से हो जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो ओबीसी फीमेल, ओबीसी फीमेल के आठ से दस नंबर बढ़ सकते हैं। आपको याद रखना है जो ओबीसी फीमेल कैंडिडेट है उनके आठ से दस नंबर बढ़ सकते हैं Document verification के बाद में। अब बात करें एमबीसी की, तो एमबीसी के भी नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे। एमबीसी जो मेल कैंडिडेट हैं इनके कम से कम नहीं तो तीन से पंद्रह नंबर बढ़ेंगे, यानी कि Document verification के बाद तीन से पंद्रह नंबर का अंतर देखा जाएगा, यानी कि जिनके भी दो सौ अट्ठारह प्लस नंबर है उनका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, वही अगर बात करें एमबीसी फीमेल की तो ये कट ऑफ सेम भी रह सकती है और इसके बढ़ने के भी चांस हैं। इसके अलावा जितनी भी जो भी कट ऑफ है बाकी इनमें सेम रहने के चांस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर जो है कम विद्यार्थी होते हैं और पोस्ट भी जो है ठीक ठाक होती है। तो यहाँ पर जो है हमने मेन मेन वो चीज़ें बताई हैं जहाँ पर नंबर बढ़ सकते हैं। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, जनरल मेल कैंडिडेट चार से सात नंबर बढ़ सकते हैं, जनरल फीमेल कैंडिडेट सात से नौ नंबर बढ़ सकते हैं, ओबीसी मेल कैंडिडेट है उनके छः से आठ नंबर बढ़ेंगे, ओबीसी फीमेल कैंडिडेट के आठ से दस नंबर, एससी मेल कैंडिडेट है उनके नौ से ग्यारह नंबर और एससी फीमेल कैंडिडेट है उनके भी जो है तेरह से चौदह नंबर बढ़ सकते हैं। एसटी मेल कैंडिडेट के चौदह से पंद्रह नंबर बढ़ेंगे और एसटी फीमेल कैंडिडेट जो है इनके सेम भी रह सकते हैं या कुछ नंबर बढ़ सकते हैं। एमबीसी जो मेल कैंडिडेट है इनके तेरह से पंद्रह नंबर बढ़ेंगे। तो यहाँ पर जो ये कट ऑफ बताई है नंबर बढ़कर, ये जो है पुरानी जितनी भी वैकेंसी है, पुरानी जितनी भर्तियाँ हैं उनके आधार पर बताई गई है। तो वे सभी विद्यार्थी, और आपको एक चीज़ याद रखनी है, आपको Document verification के लिए ज़रूर जाना है। ऐसा नहीं कि मेरा तो नंबर कम ही है, यानी कि कुछ दो या तीन नंबर ही ज़्यादा है तो मैं जाऊँ या नहीं जाऊँ, तो आपको जाना तो ज़रूर है क्योंकि कुछ भी हो सकता है। लेकिन जो यहाँ पर फाइनल जो रहेगा उसमें इतने नंबर बढ़ने के पूरे चांस हैं। तो आई थिंक आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।